Hello friend CKD stock market news channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और वापस से केस खुल चुका है अडानी हिंडनबर्ग, और उसके बाद बहुत सारे लोगों को इस बार लपेट दिया है इस बंदे ने। तो चलिए बात करते हैं रिपोर्ट जो आई है 10 अगस्त 2024, इसके रिपोर्ट किस हद तक सही है मैं कुछ बता नहीं सकता, पर फिर भी चूंकि ये रिपोर्ट आई है और आपको भी ये रिपोर्ट देखने को मिलेगी तो बात करते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। Whistle blower documents reveal SEBI chairperson, SEBI का चेयरपर्सन का भी नाम इसने लगा दिया है। पूरी जब रिपोर्ट मैंने ये पढ़ ली है और पढ़ने के बाद केवल कुछ लोगों पर आपको ध्यान देना चाहिए। सबसे पहला आपको इस ग्रुप पर नाम देना, ध्यान देना चाहिए, आई आई एफ एल को इन्होंने लपेट लिया है। जी हाँ, ग्लोबल डायनामिक अपॉर्चुनिटी फंड, जिसको वन वैम के नाम से आप जानते हो, 361, 361 के नाम से आई I F L की कंपनी मार्केट में लिस्ट है और उसके शेयर प्राइस ऑलमोस्ट डबल हो गया है पिछले एक साल से। तो ये भी ठीक है, आई I F L को आप याद रखना। इसके बाद इन्होंने एक बंदे को और घसीट दिया है, किसको? गौतम अडानी को भी घसीटा है। उसके बाद विनोद अडानी, इनके बड़े भाई को भी इन्होंने इस बार घसीट लिया है। और उसके बाद माधवी बुच, माधवी बुच को भी इन्होंने सेबी के चेयरपर्सन है, डायरेक्टली अटैक कर दिया इसने। अच्छा हुआ मोदी जी को अटैक नहीं कर दिया, क्योंकि आजकल किसी का बच्चा भी रोता है तो कहता है मोदी जी की वजह से रो रहा है, है ना। तो वो तो उसी तरह के इन्होंने सेबी के चेयरपर्सन को भी लपेट लिया है। अच्छा हुआ यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट को जज को नहीं लपेटा इस बार, है ना, नहीं तो वो कहते था सुप्रीम कोर्ट के जज ने भी अडानी के ऊपर कोई सुनवाई नहीं करी, उसको सबूत नहीं मिले तो उनको भी शामिल कर लो, ठीक है। तो कुछ लोगों के बाद पूरी रिपोर्ट पढ़ने के बाद में हमको केवल एक चीज़ पता चली, ये हैं माधवी लता बुच, इनको आपने हर जगह देखा होगा, ठीक है, बहुत सारे इंटरव्यूज़ में देखा होगा और सबसे ज़्यादा ये लाइमलाइट में रही कि इससे भी जो आज जिस पोजीशन पर है हमारा एन एस ई और बी एस ई दुनिया के टॉप मोस्ट स्टॉक एक्सचेंजेस में इस समय गिना जा रहा है। हमारा इंडेक्स दुनिया के किसी भी इंडेक्स से बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहा है, चाहे वो चाइना का हो, कोस्पी यानी कि कोरिया का हो, अमेरिका का डाउ जोन्स हो या नेस्डेक हो, ठीक है, तो और जापान का हो, ठीक है, इन सभी के स्टॉक एक्सचेंजेस से सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस, सबसे ज़्यादा बेहतरीन परफॉर्मेंस हमारा एन एस ई और बी एस ई कर रहा है। हमारे जो डिपॉजिटरी है सी डी एस एल और एन एस डी एल बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। इसके साथ साथ हमारा जो रेगुलेटरी है अथॉरिटी, जो कि इनके हाथ में है करंट में, और इन्हीं के ऊपर अडानी ने आरोप और प्रत्यारोप भी लगाए हैं। किस हद तक सही है आ, मैं नहीं बताना चाहूँगा और मैं जानना भी नहीं चाहूँगा किस हद तक सही है, क्योंकि हमारा ये इंटरनल मैटर है और हम ये आपस में बैठ के सुलझाएंगे। उसके बाद में इन्होंने कुछ फैक्ट भी रखे हुए हैं, जो भी फैक्ट रखे हैं आप आसानी से पढ़िएगा, क्योंकि ब्लेम करना है कि नहीं करना है ये आपने डिसाइड अभी तक कर लिया होगा। और मेरा ये मानना है, एक कहानी आपने बहुत पुराने ज़माने में सुनी होगी, क्या सुनी होगी कि कौवा कान ले गया, किसी ने अपना कान नहीं देखा, ब्लेम कर दिया कौवे के ऊपर। अब लोग कहेंगे यार ये तो कहानी है, क्या बेवकूफ़ों वाली बात है, ये कौवा कान ले गया, ऐसा हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि उस समय जब कौवा कान ले जा रहा होगा तो बहुत सारे लोगों ने विश्वास किया होगा कि कौवा कान वाकई में ले गया, लोगों ने अपना कान हालांकि चेक नहीं किया होगा। वैसा ही कुछ हुआ यहाँ पर। अडानी ने पिछली बार रिपोर्ट, हिंडनबर्ग ने पिछली बार अडानी के खिलाफ रिपोर्ट निकाली और मार्केट में देखो अडानी के जो चार चार हज़ार रुपये के शेयर थे, वो चार सौ चार सौ रुपये तक बिक गए। उसके बाद से वापस से अडानी ने काफ़ी हद तक रिवाइव कर लिया है और वापस से ये एक रिपोर्ट लेकर के आ गए और इसी रिपोर्ट में हिंडनबर्ग ने वापस से इन्होंने शॉर्ट पक्का अडानी को कर रखा होगा और इसी रिपोर्ट के अंदर इन, इन्होंने घसीट लिया है, सेबी चेयरपर्सन को भी घसीट लिया है और उसके बाद में और अडानी के बड़े भाई को भी इस बार इन्होंने घसीटा और इस बार एक एंटिटी को इन्होंने और घसीटा है जो कि है आईआईएफएल और उसका शेयर प्राइस लिस्ट है 361 के नाम से 360 360 और ओ एन ई वन के नाम से लिस्ट है इनका। तो इस बार सबसे बड़ी बात है कि इन्होंने इस बार सेबी चेयरपर्सन को भी घसीट लिया है अंदर की तरफ। अब देखो वही कौवा कान काट ले गया कि नहीं काट ले गया। अब ये पता चलेगा आपको मंडे को, सोमवार को। सोमवार को क्या होगा कि अगर मार्केट गिरता है तो समझ जाना लोगों ने विश्वास कर लिया है कि कौवा कान काट, कौवा कान ले गया। अगर मार्केट नहीं गिरता है तो आप ये मान के चलना फिर जो वाकई में वो कहानी जो थी वो कहानी सिर्फ एक कहानी थी, ठीक है। तो मेरा सिर्फ इतना मानना है, आपने ये रिपोर्ट अभी तक पढ़ ली होगी और मैं काफ़ी लोगों के रिव्यूज़ भी देख रहा हूँ और लोग मेरे पास काफ़ी फ़ोन भी कर रहे हैं, तो वो सब यही कह रहे हैं कि यार कुछ तो गड़बड़ है। मेरा सिर्फ उनसे इतना ही मानना है कि आपने इन दस सालों में, केवल दस सालों में आप बताएँ कि आपने कितना पैसा शेयर मार्केट से कमाया। तो लोग बोलते हैं यार बहुत ज़्यादा पैसा कमाया। आप म्यूचुअल फंड पर किस हद तक भरोसा करते हो? भाई दस दस लाख रुपए डाल रहे हैं, दो दो चार चार लाख रुपए साल साल भर में बढ़ रहा है, ठीक है, ये भी अच्छी बात है, पैसा बन रहा है लोगों का, ठीक है, चाहे वो शेयर मार्केट के माध्यम से हो चाहे वो म्यूचुअल फंड के माध्यम से हो। पहले कितना टाइम लगता था आपको अकाउंट खोलने में? पहले लगता था सात से आठ दस पंद्रह दिन लगते थे डीमैट अकाउंट खोलने में, दस हज़ार रुपये मिनिमम लिमिट थी। आज की डेट पे आप फ्री में अकाउंट खोल सकते हो, चलो ये भी अच्छी बात हुई। पहले कितने दिन में पैसा आता था आपका? पहले आता था टी प्लस थ्री डेज़, मतलब आप आज बेचोगे तीन चार दिन के बाद आपके अकाउंट में पैसा आएगा। आज की डेट पे क्या है, आप बेचो कल आपके अकाउंट में ट्वेंटी एटी परसेंट तो तुरंत रिलीज, एटी परसेंट तो तुरंत आज की डेट पे रिलीज, आपने बस शेयर बेचा, अगर आपके वो डीमैट अकाउंट में है अस्सी परसेंट पैसा तुरंत आता है, बीस परसेंट पैसा आपका अगले दिन आ जाता है। पहले कितने दिन में आता था तो लोग बताते हैं तीन चार दिन में आता था। हमने बोला ये अच्छा है कि ख़राब है? कहते ये अच्छा है। आप आईपीओ लगाते हो? कहते हैं हाँ लगाते हैं भाई, आईपीओ लगाते हैं। तो आईपीओ का पैसा क्या सिस्टम रहता था? कहते सात दिन में आईपीओ का प्रोसेस पूरा होता था। और अभी कितने दिन में पूरा हो जाता है? भाई अभी तो बस जिस दिन आईपीओ क्लोज होता है उसके अगले दिन ही अलॉटमेंट आ जाता है और उसके नेक्स्ट डे आपका सिंपल सी बात है कि शेयर भी लिस्ट हो जाता है। तो ये अच्छा है कि नहीं अच्छा है? कहता है बहुत अच्छा है यार, अब तो पैसे बहुत तेज़ी से रिलीज हो जाते हैं। मेरा मानना है जब सब कुछ अच्छा ही चल रहा है, ये किसने किया? कहता है यार सेबी ने किया। ये सेबी के किसने किया? किसके आने के बाद? इस बंदे के आने के बाद हुआ। फिर हमने ये कहा एक बंदा आता है, कह देता है एक अच्छे इंसान को कि यार वो इंसान बेकार है। आप ये सोचो कि यार इस इंसान ने सब कुछ अच्छा किया, कुछ तो गड़बड़ है उसके अंदर दया।
हमारी जो शक करने की आदत है ना कि अच्छा है तो अच्छा क्यों है, मेरा मानना जिस दिन वो इंडिया से दूर हो जाएगा उस दिन हम लोग वाकई में एक विकसित राष्ट्र बन जाएंगे। एक ऐसे बंदे ने इंडिया को बारे में, एक हिंडनबर्ग ने एक ऐसे बंदे को, हमारी सुप्रीम कोर्ट है भाई, हमारे आगे बड़े बड़े लॉयर्स हैं, अपोजिशन भी हमारा मजबूत है, जिस दिन उसको पता चलेगा वो खुद ही स्टेटमेंट पास करेगा, हम लोग खुद ही इंटरनल मैटर है हमारा, ये हम संभाल लेंगे। एक बाहर का बंदा आता है, वो हमारे डायरेक्टली अपोज करता है, हमारी रेगुलेटरी अथॉरिटी को एक तरीके से ब्लेम करता है। हमें भरोसा मेरा मानना है नहीं करना चाहिए, बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ऐसे लोगों को घास तक नहीं डालनी चाहिए। मेरा मानना है कि अगर मंडे को मार्केट गिरता है तो वो एक अपॉर्चुनिटी की तरह आप लेना, ट्यूसडे को भी मार्केट गिरे वो भी एक अपॉर्चुनिटी की तरह लेना, साल भर अगर मार्केट गिरे उसको भी आप अपॉर्चुनिटी के तौर पे लेना। अच्छे शेयर को अगर मार्केट गिरता है तो छोड़ना नहीं है, अच्छे म्यूचुअल फंड्स को अगर मार्केट गिरता है तो उसे छोड़ना नहीं है, वहाँ पर लमसम करने की चेष्टा बनाना और शेयर मार्केट के अंदर बिल्कुल नहीं डरना। भारत की ग्रोथ स्टोरी पर भरोसा रखना, अपने आप के ऊपर भरोसा रखना, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा कि Hindenburg ने तो शॉर्ट कर रखा होगा, ठीक है, वो पैसे निकाल के ले जाएगा। आपने क्या करना है, अगर बेच दिया, अगर आपने बेचा, एज अ रिटेल इन्वेस्टर बता रहा हूँ, अगर आपने बेचा तो इसका मतलब है वो सही है, ठीक है। तो अगर आपने ना बेचा, और बेचेंगे अमेरिका वाले, अगर वो बेचते हैं, एफ आई आईज अगर आकर के बेचते हैं और अगर आप खरीदते हो, इसका मतलब है वो गलत साबित होगा। यकीन मानना इस बार चोट उन्हीं को उल्टा लगनी चाहिए, इतना प्रण कर लेना, इस बार वो उल्टा खा के जाएं इंडिया से। पहले लोग कहते थे कि अमेरिका के लोग आते हैं इंडिया में इन्वेस्ट करने के लिए या एफ आई आईज आते हैं, सही मायने में एफ आई आईज बोलना सही रहेगा क्योंकि पूरी दुनिया से लोग आते हैं इंडिया के अंदर पैसा डालने के लिए। पहले क्या होता था कि बोलते थे कि यार बाहर से लोग पैसा आते हैं, बाहर वाला ही कमा के ले जाते हैं, इंडिया वाले केवल तीन परसेंट ही पैसा कमा पाते हैं। मेरा मानना है इस बार जस्ट अपोजिट होना चाहिए, नाइन्टी सेवन परसेंट नहीं हंड्रेड परसेंट पैसा अगर बाहर के लोग एफ आई आईज लेकर के आ रहे हैं तो मेरे भाई हंड्रेड परसेंट पैसा इंडियंस कमाना चाहिए। बाहर के लोग पैसा लेकर को पैसा लेकर के तो आए, सिर्फ उन्हें मज़े में ये मिले कि मेरे भाई बस पैसा दे के जाओ, हमने सिर्फ लाना सीखा है, देना कुछ भी नहीं सीखा। तो आपको देना नहीं है। और इनकी रिपोर्ट ठीक है, रिपोर्ट आप आराम से पढ़ो, नॉलेज के लिए अच्छा है क्योंकि फ्यूचर में बहुत काम आने वाली है। मार्केट गिरता है तो उसको अपॉर्चुनिटी के तौर पे लेना और बिल्कुल डरना नहीं शेयर मार्केट से मेरे भाई। और मेरा मानना है, देखो भाई, जो भी अगर इन दोनों ने गलत किया है तो उसकी सज़ा हमारा सुप्रीम कोर्ट देगा, ठीक है। हमारे पास भी रेगुलेटरी अथॉरिटी है, गवर्नमेंट भी है, अपोजिशन भी है हमारे पास, ये सब मिलके हम लोग इंटरनल मैटर पे डिसाइड करके और हम लोग डिसाइड करेंगे कि इनके साथ करना क्या है। एक बाहर का बंदा आके एक फेक रिपोर्ट लेकर के आता है, आपको बिलीव नहीं करना चाहिए ऐसी रिपोर्ट में, ठीक है। फिर भी मैं हर चीज़ आपके ऊपर छोड़ता हूँ क्योंकि अल्टीमेटली आपका पैसा है, आपको डिसीजन लेना है कि आपने क्या करना है। मेरे मित्र चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। बहुत बहुत धन्यवाद। और इंडिया की ग्रोथ स्टोरी पे भरोसा रखो, पंद्रह अगस्त आने वाला है, मस्त तरीके से मनाना। बहुत बहुत धन्यवाद।